आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रश्न है यहाँ पर कि दो चित्र दिया गया है, एक P है और एक Q है, है ना। तो जानते हैं P क्या होता है और Q क्या होता है। अगर हम P को देखें तो P वाला जो चित्र है यहाँ पर, तो यहाँ पर ये जो P है, ये चित्र P में, ये ऑरेलिया का चित्र है। किसका है ये? ये है ऑरेलिया का है। और ये ऑरेलिया जो होता है ये सिलेंट्रेटा का सदस्य होता है, यानी कि नाइडेरिया का सदस्य होता है, है ना। किसका सदस्य है ये? ये है नाइडेरिया का। इसमें जो अलैंगिक जनन होता है वह स्ट्रॉबिलेशन द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है ये? स्ट्रॉबिलेशन के द्वारा इसमें अलैंगिक जनन होता है, है ना। और यह होता क्या है? तो यह ठीक मुकुलन की तरह ही इसमें भी मुकुल तैयार होता है। इसे क्या है, ठीक मुकुलन की तरह ही यह भी क्या करता है, एक ही समान खंड बार बार बनाता है, है ना। तो बहुत सारा संतान यहाँ पर उत्पन्न होता है। तो ये पी हो गया हमारा नाइडेरिया, और ये स्ट्रोबाइलेशन के द्वारा अलैंगिक जनन करता है। अगर दूसरा चित्र देखें तो ये एक अमीबा का चित्र है। ये जो है ये किसका चित्र है? एक अमीबा का चित्र है जो कि प्रोटिस्टा का सदस्य होता है। प्रोटिस्टा में प्रोटोजोआन प्रोटिस्टा होता है, उसी का यह सदस्य होता है। इसमें यहाँ पर बहुखंडन हो रहा है, जिसमें क्या होता है, एक केंद्रक क्या होता है, बार बार विभाजित करता है। ये एक केंद्रक विभाजित होकर के बहुत सारा केंद्रक बनाता है, है ना। और हर एक केंद्रक के चारों ओर थोड़ा थोड़ा कोशिका द्रव जमा होता है, जिससे बहुत सारा छोटा छोटा क्या होता है, अमीबा तैयार होता है, है ना। तो इस तरह से एक अमीबा से बहुत सारा अमीबा तैयार हो जाता है, है ना। तो चलिए विकल्प को हम लोग देखते हैं। पहला विकल्प कहता है निडेरियन में मेटामेरिज, तो मेटामेरिज भी नहीं है। दूसरा कहता है एक निडेरियन द्वारा स्ट्रोबाइलेशन, तो ये बिल्कुल सही है। और इधर कहता है एक प्रोटिस्ट द्वारा बहुखंडन, तो ये भी सही है क्योंकि अमीबा है जो प्रोटिस्टा का सदस्य है। तो ये गलत है, प्लेटिहेलमिन्थेस द्वारा नहीं होता है, प्लेटिहेलमिन्थेस नहीं होता है, यानी इसका जो दूसरा नंबर विकल्प है ये बिल्कुल हमारा क्या है, यह सही उत्तर है, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको यह उत्तर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।